Hello doston, स्वागत है आपका आपके अपने IAS point के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज जो है हम लोग भूगोल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को पढ़ने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि हम लोग लगातार एक ही विषय से संबंधित प्रश्न को तो पढ़ नहीं सकते, तो इसलिए जो है कल हम लोगों ने पढ़ा था राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित, आज हम लोग पढ़ेंगे जो है विश्व भूगोल और भारत के भूगोल से संबंधित प्रश्नों को। तो जो है आज की जो ज्योग्राफी क्लास जो है वो वैसे तो आपकी एनसीईआरटी ज्योग्राफी क्लास जो है बसंत सर पढ़ाते हैं, पर हम जो है क्वेश्चन को, जो क्वेश्चन है important question परीक्षाओं की दृष्टि से, उस क्वेश्चन को हम अपनी क्लास में लेते हैं। तो हम लोग जो है जियोग्राफी के इस क्लास में महत्वपूर्ण प्रश्नों के ही बारे में बात करेंगे और प्रश्न सब में जो है कोई फैक्ट अगर अच्छे से मिल जाते हैं तो उस फैक्ट को भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो को अंत तक देखना, अच्छा लगे तो वीडियो को अपने दोस्तों तक भी जरूर शेयर करना। तो आज का हमारा जो है पहला प्रश्न क्या है, विश्व में लौह अयस्क के तीन अग्रणी उत्पादक हैं। अब विकल्प हैं चार हम हमारे सामने, देखते हैं कौन सा है। ऑस्ट्रेलिया, चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका, चीन, रूस, ऑस्ट्रेलिया, रूस, संयुक्त राज्य अमेरिका और चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस, यूनाइटेड किंगडम। इसमें से कौन सा विकल्प सही है? इन चारों में से कौन सा विकल्प सही है, इसमें से हमको पता करना है। तो इसमें से जो है सबसे सही हमारा जो है सी नंबर का ऑप्शन सही है। वैसे तो जो है विश्व में लौह अयस्क का सबसे अधिक उत्पादन जो है भारत में होता है। कहाँ पे होता है? भारत में। वर्तमान में विश्व का लगभग जो है पंद्रह प्रतिशत लौह अयस्क का जो है संचित करता भारत है, ठीक है, तो ये याद रखना। और लौह अयस्क के जो है चार प्रकार होते हैं सामान्यतः, मैग्नेटाइट, हेमेटाइट, लिमोनाइट और सी सीडेराइट। ये चार जो हैं लौह अयस्क के प्रकार हैं। और विश्व में जो है प्रमुख उत्पादक देश जो है रूस, संयुक्त राज्य अमेरिका, चीन, ब्राजील एवं ऑस्ट्रेलिया है, ठीक है। तो इस ऑप्शन के अकॉर्डिंग जो है सी नंबर वाला ऑप्शन सही है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है, ऋतु प्रवास किया जा सॉरी ऋतु प्रवास किया करते हैं भूटिया, भुक्सा, जैनसारी, थारू। पहले तो ये जान लेते हैं कि ये सब हैं क्या। तो ये एक बेसिकली जनजाति है। भूटिया, भुक्सा, जौनसारी, थारू, ये सब एक जैन जनजाति है। तो जो है ऋतु प्रवास जो है वो भूटिया जनजाति करती है। भूटिया जनजाति के लोग जो है ऋतु प्रवास करते हैं, जबकि भुक्सा और जैन सारी थारू एक ही स्थान पर अस्थायी रूप से निवासी हैं। ये तीनों जो हैं एक ही स्थान पे अस्थायी निवासी हैं, जबकि भूटिया मतलब समय समय पे अपना वो चेंज करती है, क्योंकि ये कृषि कृषक जनजाति है। और भूटिया जैन सारी और उत्तराखंड की जनजाति है।
और भुक्सा और थारू जो है उत्तर प्रदेश की जनजाति है। भुटिया जनजाति के लोग पशुचारण निमित्त, मतलब पशु ये लोग पशु के लिए हैं, तो जहाँ पे इनको चारा वगैरह अच्छा मिलता है तो वहाँ भुटिया के। तो ऋतु प्रवास के लिए ऑप्शन अगर आपको क्वेश्चन में आता है कि ऋतु प्रवास कौन से करते हैं, तो वो करते हैं भुटिया जनजाति के लोग। और अगर आपको परीक्षाओं में आता है कि जो है भुटिया और जैन सारी ये दोनों कहाँ की जनजाति हैं, जैसे आपको प्रश्न में आया कि ये सी और ए नंबर वाला ऑप्शन अगर आ गए, मान लो कि भुटिया और जैन सारी जनजाति कहाँ की है, तो आप जो है लिखेंगे उत्तराखंड की। और आता है भुक्सा और थारू, तो आप लिखेंगे भुक्सा और थारू उत्तर प्रदेश की जनजाति है। और भुटिया जनजाति के लोग जो हैं वो ऋतु प्रवास करते हैं। ठीक है, ये ए नंबर वाला ऑप्शन सही है हमारा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है? बेम्बा नाद झील है, कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश में, केरल में, उड़ीसा में या तमिलनाडु में? तो बेम्बानाद झील जो है केरल में है। कहाँ पे है? केरल में। बी वाला ऑप्शन सही है, बेम्बानाद झील। अभी किसी झील का पानी लाल हो गया है, किस झील का पानी लाल हुआ है आप लोग कमेंट में बताना कि किस झील का पानी अभी जो है लाल हो गया है, मतलब पूरा पानी कलर बदल ही गया है, तो वो किस झील का, उस झील का नाम आप लोग कमेंट में बताना किस झील का पानी लाल हो गया है। तो बेम्बानाद झील जो है कहाँ पे है स्थित है? बेम्बानाद झील केरल में स्थित है। आंध्र प्रदेश के हुसैन सागर झील, उड़ीसा में चिल्का झील और पुलिकट में जो है तमिलनाडु, पुलिकट झील जो है तमिलनाडु में है। तो ये जो है देखो बेम्बानाद झील केरल में स्थित है, आंध्र प्रदेश में हुसैन सागर झील स्थित है, यहाँ पे, यहाँ पे हुसैन सागर झील स्थित है, उड़ीसा में जो है चिल्का झील स्थित है और पुलिकट झील जो है तमिलनाडु में स्थित है और केरल में बेम्बानाद झील जो क्वेश्चन में पूछा गया है। ठीक है, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? चेन्नई भारत का सबसे गहरा पत्तन, कोचीन प्राकृतिक पत्तन, जवाहरलाल भारत का एकमात्र पत्तन, जवाहरलाल नेहरू पत्तन भारत का एकमात्र मशीनीकृत पत्तन और कांडला ज्वारी पत्तन। इसमें से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो इसमें से सुमेलित नहीं है ये, ये वाला ऑप्शन चेन्नई भारत का सबसे गहरा पत्तन। भारत का सबसे गहरा पत्तन देश के पूर्वी तट में स्थित आंध्र प्रदेश के विशाखापत्तनम बंदरगाह में है। तो ये वाला ऑप्शन इसलिए गलत होता है। ठीक है, और बाकी सब ये सब सही हैं। तो इस क्वेश्चन में पूछा गया कि कौन सा, जो इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, कौन सा सुमेलित नहीं है। यहाँ पे देख लीजिए ना, सुमेलित नहीं है, तो ये सभी सुमेलित हैं। ये जो है कोचीन में प्राकृतिक पत्तन है। जवाहरलाल नेहरू पत्तन जो है भारत का एकमात्र मशीनीकृत पत्तन है और कांडला ज्वारी पत्तन है। चेन्नई जो है सबसे गहरा पत्तन नहीं है। क्यों? क्योंकि सबसे गहरा पत्तन जो है कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश के विशाखापत्तनम बंदरगाह पे। ठीक है, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है देखते हैं। बरमूडा त्रिभुज अवस्थित है। बरमूडा त्रिविध त्रिभुज अवस्थित है कहाँ पे? उत्तरी अटलांटिक महासागर, दक्षिणी अटलांटिक महासागर, उत्तरी प्रशांत महासागर, दक्षिणी प्रशांत महासागर। तो बरमूडा त्रिभुज अवस्थित है वो, वो है उत्तरी अटलांटिक महासागर। कहाँ पे? उत्तरी अटलांटिक महासागर। बरमूडा प्रवाल रीफ और चूना पत्थर से निर्मित लगभग 300 प्रवाल द्वीपों की पुंज है। यह पश्चिमी उत्तरी अटलांटिक क्षेत्र में स्थित है। इसकी खोज जो है 1503 में हुई थी। तो जो है बरमूडा त्रिभुज जो है इसकी खोज 1503 में हुई थी। और किस, किसने किया था? जुआन बुर, जुआन बरमेड, बरमुडेज, जुआन बरमुडेज ने किया था। थोड़ा नाम अटपटा है, जुआन बरमुडेज ने किया था। ये स्पेन के जो है जहाज यात्री थे। ठीक है, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है? डायमंड हार्बर तथा साल्ट लेक सिटी अवस्थित है कैलिफोर्निया में, फ्लो फ्लोरिडा में, हांगकांग में, कोलकाता में। तो कहाँ पे स्थित है? आप लोग कमेंट में बताइएगा। आप लोग कमेंट इस टाइम पे बहुत कम करते हैं, तो आप लोग कमेंट किया कीजिए। ठीक है, तो जो है डायमंड हार्बर और साल्ट लेक सिटी जो है वो कहाँ स्थित है? तो वो कलकत्ता में स्थित है। बंगाल की राजधानी जो है, पश्चिम बंगाल की राजधानी कलकत्ता में स्थित है। जो है साल्ट लेक सिटी कलकत्ता में स्थित है। ठीक है, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है? हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है उत्तरी गोलार्ध के कर्क संक्रांति के समय 12 घंटे का दिन होगा। उत्तरी गोलार्ध में कर्क संक्रांति के समय 12 घंटे का दिन होगा। तो देखते हैं कौन सा ऑप्शन इसमें से सही है। कर्क रेखा पर, मकर रेखा पर, आर्कटिक वृत्त पर, विषुवत रेखा पर। तो इसमें से जो है डी वाला ऑप्शन सही है, विषुवत रेखा पर।
जो है उत्तरी गोलार्ध कर्क संक्रांति के समय 12 घंटे का दिन होगा तो वो विषुवत रेखा पर, भूमध्य रेखा पर पूरे वर्ष भर में दिन और रात की अवधि अंतर शून्य होता है, अर्थात 12 घंटे की अवधि का दिन एवं 12 घंटे अवधि की रात। कर्क रेखा व मकर रेखा पर उत्तरी गोलार्ध की और दक्षिणी गोलार्ध की स्थिति विषुवत रेखा पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। 21 मार्च और 23 सितंबर को संपूर्ण विश्व में 12 घंटे के समान अवधि का दिन और रात होता है। ये याद रखना, 21 मतलब कल जो है, सॉरी 21 जून कल है, 21 मार्च और 23 सितंबर, सॉरी 21 जो है 21 जून तो आज ही है, थोड़ा डेट की कंफ्यूजन हो रही है, तो 21 जून जो है आज ही है, 21 पर इसमें 21 जून का आज तो जो है योगा दिवस है, विश्व योगा दिवस है। विश्व योगा दिवस 2020 की थीम क्या है, आप लोग कमेंट में बताइए। आज जो विश्व योगा दिवस है इसकी थीम क्या है, आप लोग इसको कमेंट में बताइएगा। तो चलते क्वेश्चन जो है क्या है, उत्तरी गोलार्ध और कर्क संक्रांति के समय 12 घंटे का दिन होगा, वो विषुवत रेखा पर होगा। कहाँ पे होगा? विषुवत रेखा पर होगा। डी वाला ऑप्शन सही है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है ओजोन परत अवस्थित है। हाँ, ये काफी मतलब वो होता है, कई लोग भूल जाते हैं ओजोन परत कहाँ पे है। तो देखते हैं कहाँ पे स्थित है ओजोन परत। क्षोभ मंडल में, क्षोभ मंडल में, क्षोभ सीमा में, समताप मंडल में, प्रकाश मंडल में। ये क्वेश्चन आप लोगों को कमेंट में बताना, क्योंकि ये क्वेश्चन आसान है, तो इसका आंसर आप लगभग सभी को पता होगा। इसका आंसर सब लोग आप कमेंट में बताना कि जो है ओजोन परत कहाँ पे स्थित होती है, ओजोन परत कहाँ पे है, कि ये लोग आप सभी लोग कमेंट में बताना। चारों ऑप्शन हैं, क्षोभ मंडल में, क्षोभ सीमा में, समताप मंडल में, प्रकाश मंडल में। आप लोग बताइएगा कहाँ पे होती है, और क्वेश्चन के बारे में जो डिटेल्स आपको पता हो वो भी आप लोग कमेंट में बताइएगा। तो आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है बॉक्साइट अयस्क है सीसा का, एल्युमिनियम का, जस्ता का, तांबा का। तो बॉक्साइट अयस्क है एल्युमिनियम का। किसका है? एल्युमिनियम का। बॉक्साइट अयस्क में एल्युमिनियम प्राप्त किया जाता है, ठीक है। एल्युमिनियम के अन्य जो हैं क्रोयोलाइट, कोर्न, कोरंडम, डायस्पोर आदि। बॉक्साइट के खनन में ऑस्ट्रेलिया का प्रथम स्थान है, ठीक है। गिनी, जुमैका, ब्राजील अन्य इसके उत्पादक देश भी हैं। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है बुध से निकटतम दूरी, नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन ये हमारा है, जो है पृथ्वी से निकटतम दूरी का पर ग्रह है, मतलब पृथ्वी जो है सबसे निकट कौन सा ग्रह है, तो कौन सा ग्रह है ये भी आप लोगों को लगभग पता होगा। तो इसका भी ऑप्शन, दो क्वेश्चन आज आप लोगों को दो क्वेश्चन दे रहा हूँ, इस दोनों का जो है आंसर आप लोगों को कमेंट में बताना है। पहला जो है ओजोन परत कहाँ पे स्थित है, ये है मतलब कहाँ पे पाई जाती है ओजोन परत, ये भी आप लोग जो है कमेंट में बताना कि इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है, मतलब डिटेल में लिख के बताना कि ए बी में कंफ्यूजन हो जाती है ना, तो आप लोग लिख के बताना कि ओजोन परत जो है इस मंडल पे स्थित है ओजोन परत। और ये भी बताना आप लोग कमेंट में कि जो है पृथ्वी के सबसे निकट ग्रह कौन सा है, जो है तो सबसे निकट ग्रह कौन सा है, ये भी आप लोग कमेंट में बताना। ठीक है, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। और आप लोगों को द हिंदू की क्लास चाहिए, आप लोगों ने ये नहीं बताया था, तो आप लोग बताइए कि हाँ मुझे द हिंदू की क्लास चाहिए, तो हम जल्द ही जल्द आपके लिए द हिंदू की क्लास स्टार्ट करवाएंगे। Okay, bye bye, good night and take care.